गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं आपका स्वागत करता हूं हमारी बेसिक फाइव एलिमेंट सीरीज़ में, जहां पर हमने बेसिक फाइव elements के बारे में इंफॉर्मेशन गैदर करी है। अब तक इस सीरीज़ में हम वाटर और अर्थ element को कवर कर चुके हैं, जहां पर हमने अर्थ और वाटर element की बेसिक प्रॉपर्टीज़, उनका हमारी बॉडी पर क्या इम्पैक्ट होता है उसके बारे में जाना, और हम और हमने कहीं ना कहीं ये जानने की कोशिश भी करी कि अगर हमारी इन elements का बॉडी में इम्बैलेंस हो जाए तो उनको बैलेंस कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज का हमारा element है fire element. Fire element या फिर तेजस। ये fire Element हमारी बॉडी में जितनी भी energy से रिलेटेड जो भी काम होता है उसको कोऑर्डिनेट या फिर यही element वो element है जो रिस्पॉन्सिबल है हमारी बॉडी में एक एक्टिवनेस रखने के लिए। दोस्तों, आपको सोलर सिस्टम के बारे में तो पता ही होगा, जैसे सन एक सोर्स है energy का, इन द सेम वे हमारी बॉडी के अंदर fire Element भी एक energy जनरेटर का काम करता है। Fire Element हमारे एम्बिशन, हमारे पैशन, हमारे इमोशंस, हमारे आइडियाज़ को कहीं ना कहीं रिलेट करता है। दोस्तों, हम Fire Element को अपनी ह्यूमन बॉडी से ऐसे रिलेट कर सकते हैं या फिर हम उसे समझने की कोशिश कर सकते हैं, जैसे हमारी बॉडी में digestion of food, food digest होता है तो उसको डाइजेस्ट कराने में Fire Element बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। क्या आपने कभी सोचा है कि कुछ लोगों का दिमाग नॉर्मल लोगों से काफ़ी तेज़ चलता है, या फिर कुछ लोग माइंड से काफ़ी एक्टिव होते हैं, चीज़ों को जल्दी समझ लेते हैं? तो इसके पीछे भी कहीं ना कहीं Fire Element ही इन्वॉल्व है, क्योंकि Fire Element हमारे आइडियाज़ को और हमें हमारे माइंड की एक्टिविटी को कंट्रोल करता है। अगर आप कभी ऑब्ज़र्व करें, हम चीज़ों को रिकग्नाइज़ कर सकते हैं, मतलब अगर हमें कोई इमेजेस दिखाई जाती हैं तो हम उसको सस्टेन करते हैं, तो हमारी मेमोरी कहीं ना कहीं वहाँ वर्क करती है। तो यहाँ भी Fire Element का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। ये चीज़ों को याद रखने में मदद करता है, यानी कि हमारी मेमोरी से इसको हम रिलेट कर सकते हैं, मेमोरी को बूस्टनेस बढ़ाता है ये। भाई अब हम जानते हैं कुछ बातें जिनसे शायद हम ये पता चल पता लगा सकते हैं कि हमारी बॉडी में Fire Element वीक है या स्ट्रॉन्ग है। दोस्तों, अगर आप अनफोकस या अनडिसाइसिव, मतलब आप अपने काम में फोकस नहीं कर पा रहे हैं या फिर आपके डिसीजन टेकिंग पावर कम हो चुकी है, तो आपका Fire Element वीक है। अगर आप motivated या फिर इंस्पायर्ड फील नहीं कर रहे हैं, आपको एक अनहेल्दी फीलिंग आती है, तो ये भी इंडिकेट करता है कि आपकी बॉडी में Fire Element इम्बैलेंस यानी कि कम हो चुका है।
अगर आप अपनी बॉडी में वीक डाइजेशन या फिर पेट में दर्द, स्लो डाइजेशन, कॉन्स्टिपेशन जैसे चीज़ों का सामना कर रहे हैं तो ये भी इंडिकेट करता है कि आपकी बॉडी में वीक Fire Element है। दोस्तों, जैसा आप जानते हैं, हर प्रॉब्लम का सल्यूशन है, तो आइए बात करते हैं इसके सॉल्यूशंस पे। अगर आपकी बॉडी में वीक Fire Element है या फिर Fire Element की कमी है तो आप उसको इंक्रीज़ कैसे कर सकते हैं? इसका सबसे बेहतर या फिर सबसे टॉप मोस्ट सॉल्यूशन जो मेरा भी फेवरेट है वो ये है कि आप एक्सरसाइज कर सकते हैं। या फिर एक्सरसाइज मतलब आप रनिंग कर सकते हैं सुबह अर्ली मॉर्निंग में, उसके बाद में आप जिम में जा सकते हैं, कार्डियो कर सकते हैं। मतलब आपकी बॉडी से पसीना निकलना चाहिए, जिसकी वजह से आपका जो Fire Element है वो कहीं ना कहीं एक्टिवेट होगा और प्रॉपर फंक्शनिंग की ओर बढ़ेगा। आप अगर चीज़ों को लेकर पैशनेट नहीं है तो आपको अपने पैशन ढूंढना चाहिए, आपको वो चीज़ें करनी चाहिए जिसके लिए आप पैशनेट हैं। ऐसा करने से हम अपने Fire Element को एक्टिवेट कर सकते हैं। दोस्तों, डांस करना तो सबको ही पसंद होगा ना, तो डांस भी एक सोल्यूशन है। अगर आप डांस करेंगे तो भी आप अपने Fire Element को बढ़ाएंगे, एक्टिवेट कर सकते हैं। अब कुछ लोगों को लगता हो कि यार मेरे को तो डांस आता ही नहीं है, तो दोस्तों इसका एक दूसरा सोल्यूशन है, आप योगा कर सकते हैं। योगा में प्राणायाम, अगर आप प्राणायाम करेंगे तो आपका Fire Element एक्टिवेट होगा और अगर वीक है तो वो इंक्रीज़ हो जाएगा। तो दोस्तों, अब आपका क्वेश्चन होगा कि अगर हमारी बॉडी में Fire Element ज़्यादा हो तो हम उसको बैलेंस कैसे करेंगे? आपने कुछ लोगों को देखा होगा जो काफ़ी शॉर्ट टेम्पर्ड, काफ़ी गुस्से वाले होते हैं, तो ये इंडिकेट करता है कि उनकी बॉडी में Fire Element बहुत ज़्यादा है। ऐसे लोगों को प्राणायाम करना चाहिए, क्योंकि जितना हम रिलैक्स रहेंगे उतनी ही हमारी बॉडी में Fire Element बैलेंस होता चला जाएगा। मतलब जो ब्रीथिंग इन्वॉल्वमेंट होता है प्राणायाम में, वो हमारी Fire Element को कहीं ना कहीं स्टेबलाइज करने का काम करता है, मीन्स उसको बैलेंस करने का काम करता है। इसके अलावा अगर कुछ लोगों का Fire Element ज़्यादा होता है तो वो स्पाइसी फूड, अल्कोहल, शुगर और ज़्यादा फ़ोन या फिर टेक यूज़ ना करें, तो वो कहीं ना कहीं अपने Fire Element को बैलेंस कर सकते हैं। तो दोस्तों, शायद हम कहीं ना कहीं इस Fire Element की बेसिक प्रॉपर्टीज़ के बारे में अच्छी तरह समझ चुके हैं और हम इसकी बैलेंसिंग को भी समझ चुके हैं। तो मैं आशा करता हूँ कि आप सभी अपने Fire Element को, को बैलेंस करना सीख चुके हैं। स्टे हेल्दी, स्टे फिट। ऐसी और अमेजिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल Health Filter को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। धन्यवाद।